चलिए दोस्तों, यहाँ पे सिंपली इलस्ट्रेशन नंबर एट का एक छोटा सा वीडियो पार्ट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, जहाँ पे हम सॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ देख लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन को देखेंगे। मैंने आपको लास्ट में यहाँ पे ये प्रिपेयर करने के लिए कहा था कि जहाँ पे आप ये प्रिपेयर करेंगे कि profit before depreciation and tax जो है मैंने आपको करवाया था, डेप्रिसिएशन लिखवाया था, प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपको निकलना था, ठीक है। और फिर आगे आपको कैलकुलेशन करने के लिए दिया था, जो मैंने आपको यहाँ पे कंप्लीट कैलकुलेशन दिखाई है। आईसीआई मॉड्यूल में जो है पॉइंट वाइज उन्होंने जो है चेंजेस करे, इसलिए थोड़ा सा हमारा आंसर जो है तीन सौ दो सौ का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये आंसर करेक्ट माना जाएगा क्योंकि वो I think computerise calculation है, जिसकी वजह से पॉइंट में जो है यहाँ पे चेंजेस हो रखे हैं, ठीक है। लेकिन हमारे कैलकुलेटर के हिसाब से आईसीआई जो है हमेशा कैलकुलेटर के हिसाब से आंसर शीट में आंसर देता है, आपके जो सॉल्यूशन होते हैं वहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा आंसर यही इस तरीके से आएगा। एक बार आप चेक कर लीजिएगा क्या आपका भी आंसर यही आ रहा है, ठीक है। चेंजेस है तो मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। तो यहाँ पे मैं सिंपली ये बताना चाहता था कि दो बेसिकली क्वेश्चन किस पे था कि यहाँ पे रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन आता है, ओल्ड मशीन से न्यू मशीन को चेंज किया जाता है। तो इसके सोल्व करने के दो तरीके होते हैं। या तो आप एक काम करिए कि ओल्ड मशीन से जितनी भी इनकम आ रही है, ठीक है, हर साल जितनी भी इनकम आ रही है उसको लिखिए, उसे प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करके एनपीवी निकालिए। फिर दूसरा जो न्यू मशीनरी है उसका इनकम हर साल लिखिए, उसे कन्वर्ट करिए present value, net present value निकालिए, और फिर दोनों का डिफरेंस देख के आप पता लगाइए कि बेनिफिशियल है या फिर नहीं। ये बेसिकली बहुत ज़्यादा बड़ी कैलकुलेशन हो जाती है क्योंकि हम ओल्ड मशीन का इनकम लिखेंगे, फिर उसे प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करके नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे और फिर न्यू मशीन का इनकम लिखेंगे। तो इससे अच्छा यहाँ पे क्या होता है कि एक सिंपल वे कहा जाता है कि अगर आपका रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, अगर आपका रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है तो एक ही सिंपल यहाँ पे पॉइंट होता है कि आपको क्या करना होता है कि यहाँ पे सिंपली दोनों का इंक्रीमेंटल निकाल लीजिए, वही बेहतर पॉइंट होता है। इंक्रीमेंटल आपको निकाल के उसे प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट कर दीजिए और उसका नेट प्रेजेंट वैल्यू अगर पॉजिटिव आ रहा है तो सिंपली कह दीजिए कि हाँ जी ये परफेक्ट है, कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो हमने क्या करा, इंक्रीमेंटल निकाल लिया, जैसे कि कैलकुलेशन हमने करी थी कि दोनों का जो इंक्रीमेंटल पार्ट है वही हमने डायरेक्ट निकाल लिया, उससे प्रेजेंट वैल्यू में निकाल लेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो इससे वो कैलकुलेशन बच जाएगी, कौन सी, ओल्ड को पहले प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करो, फिर न्यू को प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करो, फिर दोनों का डिफरेंस लो। तो उससे अच्छा हमने डायरेक्ट पहले ही डिफरेंस लेके उसको ही प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट कर दिया, तो हमारा एक पूरा लंबा टेबल में ही काम खत्म हो जाएगा, वरना ऐसे दो आपको टेबल बनाने पड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इंक्रीमेंटल हम ऑलवेज लेके चलेंगे जब रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन होगा, तो हमारा यही हमारा कैलकुलेशन पार्ट रहेगा कि इंक्रीमेंटल निकालेंगे और उसको ही प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे।
इन शॉर्ट करना कितना रहा, करना का कुछ भी ज़्यादा नहीं रहा। प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन और टैक्स निकालिए, जो कि इंक्रीमेंटल से हम निकाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा आसान रहता है, ठीक है। इसके बाद डेप्रिसिएशन जो रियल वाला होता है 7.5 परसेंट के हिसाब से यहाँ पे क्वेश्चन में कहा था कि वो लेना था, लेकिन हमने स्ट्रेट लाइन ले लिया था, तो 7.5 परसेंट के हिसाब से निकालिए depreciation. Depreciation profit before depreciation tax पे निकलेगा, राइट। इस पे हमने निकालने की पूरी की पूरी कैलकुलेशन करी थी। बेसिकली एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि क्वेश्चन इस चैप्टर में से मोस्टली 10 से 15 नंबर का आता है, तो इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। लेकिन हाँ, यही सेम क्वेश्चन आपको पाँच साल के अंदर अंदर आपको दे दिया जाए, मतलब कि दस साल है ना, तो पाँच साल करके आपको एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तभी तो ये क्वेश्चन छोटा ही हो जाएगा, तो दस से पंद्रह नंबर में फिट आ जाएगा। तो तब इस तरीके से कोई चेंजेस करके पूछ सकते हैं। तो बेसिकली ये क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट मेन है, ये क्वेश्चन मेन नहीं है, ठीक है। क्योंकि आईसीएआई में जो पास्ट क्वेश्चन पेपर देखे गए, हमेशा देखा गया है कि सेम क्वेश्चन इसमें से आने के चांसेस थोड़े से कम रहते हैं, राइट। लेकिन हाँ, इसके पॉइंट्स जो है वो आने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहते हैं। अगर इस सारे क्वेश्चन के, हम ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी करेंगे तो सारे क्वेश्चन के अगर आप प्रैक्टिस जो पॉइंट्स हैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो मैं यहाँ पे लिखवाता हूँ कि अगर रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है तो करना क्या होता है, नेट प्राइस निकालिए, एनपीवी में कन्वर्ट करिए, ठीक है, और देखिए कि एक्सेप्टेबल है या फिर नहीं। तो ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इसलिए पॉइंट्स लिखवाए जा रहे हैं। ये पॉइंट्स लिखवाने का कारण ये है, सब जगह आपको पूरे जो एफएम के अंदर मैंने पॉइंट्स लिखवाए, वो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट रहते हैं। क्वेश्चन तो चाहे मर्जी कहीं से भी पूछ ले, पॉइंट्स सेम रहने हैं, क्वेश्चन सेम नहीं रहने हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्योंकि आप ट्वेल्थ लेवल में नहीं है कि जहाँ पे आपके बुक बुक में से कोई ना कोई क्वेश्चन कॉपी पेस्ट करके डाल दिया जाए और आपको डायरेक्ट सॉल्यूशन याद है और सॉल्यूशन कॉपी पेस्ट करके आ गए, नहीं, ये आप सीए लेवल पे है, राइट। थोड़ा बहुत तो चेंजेस क्वेश्चन में किया जाएगा, आपका नॉलेज तो टेस्ट किया जाएगा, ठीक है। अगर पॉइंट्स क्लियर है तो कोई भी क्वेश्चन आपका आ जाए आपको क्लियर होगा, ठीक है। इसलिए ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इसीलिए हमारे ये जो नोट्स है वो ज़्यादा सब स्टूडेंट को यहाँ पे सबसे ज़्यादा ये पसंद इसलिए आते हैं क्योंकि इसमें ऐसे पॉइंट्स हमने लिख रखे हैं, ठीक है। और पॉइंट्स के बाद उसके क्वेश्चन, ठीक है, तो क्वेश्चन का रेफरेंस लिख रखते हैं। तो यहाँ पे रिवीजन के टाइम स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, इसलिए स्टूडेंट ये नोट्स ज़्यादा प्रेफर करते हैं, राइट। अच्छा, इसके बाद यहाँ पे देखिए हमने सबसे पहले ये होमवर्क में दिया था, आपने ये किया होगा कि आपने इनफ्लो निकाला। सर इनफ्लो निकलता कैसे है, सबसे चैप्टर की स्टार्टिंग में पढ़ाया था, कैसे sir, profit before depreciation and tax आपने निकाला, ठीक है। इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे, टैक्स लेंगे, ठीक है, टैक्स माइनस करेंगे, टैक्स माइनस करने के बाद आपको मिल जाएगा profit after tax. Profit after tax में फिर क्या करेंगे सर, डेप्रिसिएशन एड बैक कर देंगे क्योंकि वो नॉन कैश था, चैप्टर की स्टार्टिंग में ही पढ़ा दिया, ठीक है। तो ये वही चीज़ है, ओके। और इनफ्लो आपके पास में आ जाएगा, बस पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई करना, लेकिन पीवी फैक्टर में एक चीज़ ऑलवेज याद रखना, ये याद रखना कि अगर क्वेश्चन पीवी फैक्टर देता है तो कंपलसरी वही लेना, फिर यहाँ पे चार पॉइंट पाँच पॉइंट ऐसा नहीं लेना, राइट। पॉइंट के बाद चार डिजिट पाँच डिजिट ऐसा ऐसा कुछ भी मत लेना अगर क्वेश्चन ने गिवन है तो। अगर क्वेश्चन गिवन रहता है तो ऑलवेज वही कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, उसके अलावा कोई आपके पास में ऑप्शन नहीं है। लेकिन अगर क्वेश्चन ने पीवी फैक्टर नहीं दिया है तो आप पॉइंट के बाद चार डिजिट पाँच डिजिट ले सकते हैं। हमने कहा था चार डिजिट नॉर्मली लेके चलिए, वो बेहतर रहता है, राइट। फिर आप अपने तरीके से ले सकते हैं, लेकिन अगर क्वेश्चन ने दिया है तो कंपलसरी वही कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, ये चीज़ क्लियर आपके पास में। एक और चीज़ यहाँ पे टेंथ ईयर में आपको पता होगा, टेंथ ईयर में क्या है सर, टेंथ ईयर में आपको सेल्वेज मिलनी है और सेल्वेज में डेप्रिसिएशन वगैरह नहीं मिलता, राइट। ये आपकी कोई बिजनेस इनकम नहीं है, ये मशीन को बेच के जो आपकी सेल्वेज वैल्यू है वो रहेगी। तो ये डायरेक्ट आपके पास में पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई होगी, मतलब कि थर्टी फाइव थाउजेंड को क्या माना जाएगा सर, इनफ्लो ही मान लिया जाएगा डायरेक्ट। ये एक और चीज़ ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये एटी थाउजेंड ये तो profit before tax and depreciation था, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास में, इसमें से डेप्रिसिएशन कटना है, इसमें से वो टैक्स कटना है, फिर वापस से डेप्रिसिएशन ऐड होना है, ये सारी चीज़ें, फिर इनफ्लो मिलेगा। लेकिन सेल्वेज में ऐसा नहीं होता, सेल्वेज आपकी बिजनेस इनकम नहीं है, ये मशीन डायरेक्ट बेचा, आपको जो इनकम हुई इनफ्लो मान लिया जाएगा और उसे पी फैक्टर में कन्वर्ट किया जाएगा, आपके पास में प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। ये चीज़ आपके पास में क्लियर, ठीक है। और सेल्वेज आपकी एक तरीके की इनकम है, तो देखिए ऐड हो रहा है, राइट। तो ये सारी की सारी इनकम निकल के आई। हमें क्या चाहिए होता है सर, नेट प्रेजेंट वैल्यू। हमें यहाँ पे क्या देखना है sir, net present value positive है या फिर नेगेटिव, ये देखना होता है करके, ठीक है। तो नेट प्रेजेंट वैल्यू कैसे मिलता है, सीधी सी बात है सर, आउटफ्लो में से इनफ्लो माइनस कर दो। और हमारा तो यहाँ पे फॉर्मेट ही है ना, यहाँ पे हम ज़ीरो करके आउटफ्लो भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पे आप अगर डायरेक्ट यहीं पे लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे, या फिर वर्किंग नोट में दिखाना चाहते हैं तो वर्किंग नोट में, वर्किंग नोट में दिखा देते हैं। चलिए देखिए N P V is equal to, बताइए आउटफ्लो क्या है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ आउटफ्लो क्या है sir, present value of outflow. तो सर खर्चा कितना होना है, खर्चे के बारे में हमने ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही लिखा था, देख लीजिए क्या है सर, तीन लाख पचास हज़ार। वैसे मशीन न्यू का, न्यू मशीनरी का प्राइस कितना है सर, चार लाख पचास हज़ार, लेकिन ओल्ड मशीनरी देने से एक लाख कम हो रहा है, और आपके पास में अमाउंट निकल के आ रहा है थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड को यहाँ पे कंसिडर किया जाएगा। हमें पेमेंट कितना करना है, three lakh fifty thousand. Flipkart का मोबाइल का एग्जाम्पल मैंने दिया था, राइट। तो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड पे करना है, तो ये आउटफ्लो है, ठीक है, ये आउटफ्लो है, ये खर्चा है थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। खर्चा ऑलवेज माइनस में दिखाया जाएगा, राइट। और इसमें क्या करते हैं सर, हम माइनस कर देते हैं अपना present value of inflow. Basically formula इस तरीके से होता है, इनफ्लो माइनस आउटफ्लो, मैंने उल्टा लिख दिया, ठीक है। Present value of inflow, inflow always plus में दिखाया जाता है, राइट। इनफ्लो कितना निकल के आया, यही तो हमने इनफ्लो निकाला, राइट। तो three lakh ninety four thousand four hundred eighty point three nine, ठीक है। जल्दी से आंसर निकालेंगे, क्या आंसर एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है या फिर नेगेटिव। पॉजिटिव आ रहा है तो एक्सेप्ट कर लेने के लिए कहेंगे, और अगर नेगेटिव आ रहा है तो नीचे नोट लिखेंगे कि ये एक्सेप्टेबल नहीं है। जल्दी से आंसर निकालिए। ओबियसली पॉजिटिव ही दिख रहा है मुझे, क्योंकि three lakh ninety four thousand four hundred eighty point three nine में से three lakh fifty thousand minus करना है तो ऑब्वियसली आपके पास में पॉजिटिव आंसर आएगा। और पॉजिटिव आंसर आपके पास में आ रहा है four lakh forty four thousand, sorry यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड है, right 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 right, forty four thousand आपके पास में फोर हंड्रेड एटी, ये आपका आंसर आ रहा है point thirty nine, right. ICI module से थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है, इनका आंसर कितना आ रहा है, दो सौ तीन सौ का फ़र्क होगा, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे देख लीजिए फोर्टी फोर थाउजेंड सिक्स, ये इसलिए क्योंकि इन्होंने उन, इन्होंने क्या है कि पॉइंट में कोई चेंजेस वगैरह किया होगा, राइट। लेकिन आप एक बार चेक कर लीजिएगा अपने कैलकुलेटर के हिसाब से तो यही आंसर आ रहा है ना, ठीक है, ये आंसर आपके पास में आ रहा है, ओके, तो ये करेक्ट माना जाएगा, ओके जी। तो ये चीज़ आपके पास में क्लियर, ये चीज़ आपके पास में क्लियर, ओके। तो ये लीजिए आपके पास में आंसर आ रहा है और आंसर मुझे पॉजिटिव दिख रहा है, और पॉजिटिव दिख रहा है तो नीचे नोट लिखेंगे, नोट लिखना कंपलसरी है, नोट लिखना कंपलसरी है क्योंकि नोट के नंबर है, अगर नोट लिखा तो आपके उसको मार्क्स दिए जाएंगे उसके भी, ठीक है। कि हम लिखेंगे कि यहाँ पे देखिए सिंस इसी टाइप की कुछ एक वर्किंग नोट लिखा के, ये सेंटेंस कंपलसरी नहीं है, आप अपने तरीके से लैंग्वेज में लिख सकते हैं। Since the net present value, the net present value NPV of incremental amount, incremental amount को ही हमने डायरेक्ट कर लिया ना तो वही बेहतर है। Incremental amount is positive. जो इंक्रीमेंटल अमाउंट का एनपीवी निकालो वो तो पॉजिटिव निकल के आ गया, और पॉजिटिव निकल के आया इसलिए हम क्या कहेंगे सर, प्रोजेक्ट जो है, प्रोजेक्ट जो है वो एक्सेप्टेड है, प्रोजेक्ट आपके पास में एक्सेप्टेड, ठीक है, ठीक है। प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे सॉरी रिप्लेसमेंट की बात करें तो रिप्लेसमेंट एक्सेप्टेड होना चाहिए, ठीक है। रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट जो है वो एक्सेप्ट आपको कर लेना चाहिए क्योंकि एनपीवी पॉजिटिव है, मतलब कि इसमें कोई ना कोई फ़ायदा आपको मिल रहा है, राइट। ये आपके पास में ये पूरे का पूरा क्वेश्चन आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ आप स्टेप लिख लीजिए, ठीक है। इस इलस्ट्रेशन नंबर आपके पास में यहाँ पे एक समरी में लिखाऊंगा। ये सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है आपका सॉल्यूशन, ठीक है। ये सॉल्यूशन आपका यहाँ से स्टार्ट किया था। यहाँ पे आप जो है कुछ इलस्ट्रेशन नंबर 18, हालांकि आपने पहले जगह छोड़ी ना हो तो ये क्वेश्चन के एंड में लिख सकते हैं। यहाँ पे simply question number illustration number 18 का एक समरी पॉइंट लिखिए, इलस्ट्रेशन नंबर 18 समरी करके, ठीक है। तो बताइए सबसे पहले हमने क्या काम करा सर, सबसे पहले हमने नेट प्राइस, नेट प्राइस निकाल ली, ठीक है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप अगर वर्क करें तो सॉल्यूशन में आप देखते भी जाएंगे और स्टेप यहाँ पे लिखते जाएंगे। सबसे पहले हमने इलस्ट्रेशन 8 में जो कि रिप्लेसमेंट से बेस है, ठीक है, in the case of replacement, in the case of, यहाँ पे वर्ड लिख दीजिएगा in the case of replacement, ठीक है, in the case of replacement आपका स्टेप बाय स्टेप वर्क होगा। स्टेप नंबर 1 क्या है, सबसे पहले तो हम नेट प्राइस, सीधी सी बात है अगर मोबाइल को आप एक्सचेंज करना चाहते हैं तो यही देखेंगे ना सर, हाँ सामने से कितना अमाउंट मिल जाएगा, मतलब कि अपना नेट प्राइस पेमेंट कितना है, ठीक है। तो यहाँ पे नेट प्राइस देखेंगे सबसे पहले, नेट प्राइस, ठीक है, नेट प्राइस कि हमारे सामने से ओल्ड मशीन देने से कितना पैसा मिलेगा, कितना पैसा कटेगा बेसिकली अगर कहे तो, और न्यू मशीनरी कितने का है। तो नेट प्राइस सबसे पहले निकालेंगे। इसके बाद हमने क्या करा सर, इसके बाद हमारे को क्या चाहिए था सर, रिक्वायर्ड था हमें, रिक्वायर्ड था रिक्वायर्ड था एनपीवी, कि एनपीवी को हमें देखना था, एनपी को हमने देखना था एनपीवी पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव, ये हमें देखना था बेसिकली। इससे क्वेश्चन ख़त्म हो जाता। हमें अगर एनपीवी आप डायरेक्टली दे देते हैं तो क्वेश्चन ही ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। हमें बस यही चाहिए था कि एनपीवी पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव, लेकिन इसने एनपीवी डायरेक्टली दिया नहीं, इसीलिए ये क्वेश्चन बड़ा बना। अगर एनपीवी के बारे में डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन होती तो क्वेश्चन तो अभी ख़त्म हो जाता कि नेट प्राइस देख लेते, ठीक है, मतलब कि नेट प्राइस का मतलब क्या है सर, आउटफ्लो, खर्चा कितना होना है एग्जैक्ट, ठीक है, आउटफ्लो, ठीक है। और इसी से ही हम क्या निकाल सकते हैं sir, net price present value निकाल लेते हैं। अगर क्वेश्चन में डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन होता, छोटा सा क्वेश्चन होता तो तुरंत आ जाता, लेकिन इसने चालाकी से एनपीवी गिवन ही नहीं थी, ठीक है, एनपीवी आपको गिवन ही नहीं था। ये रेड कलर में हम कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसलिए समरी है, ठीक है। चलिए, तो ये इम्पोर्टेंट आपके पास में बात रही कि एनपीवी डायरेक्टली नहीं गिवन था, तो एनपीवी के लिए ही हमने कैलकुलेशन पूरी की पूरी करी। एनपीवी के लिए भी हमने क्या करा सर, यहाँ पे स्टेप वन, स्टेप टू के अंदर स्टेप वन, राइट। एनपीवी के लिए हमने क्या क्या चीज़ें करी सर, एनपीवी के लिए हमारे को क्या करना था सर, एक इनकम स्टेटमेंट फॉलो करना था, cash flow statement, sorry cash flow statement follow करना था। कैश फ्लो स्टेटमेंट क्या कहता है सर, कैश फ्लो स्टेटमेंट कहता है कि प्रॉफिट आफ्टर जो डेप्रिसिएशन और टैक्स जो है, ठीक है, वो चीज़ आपके पास में इनफ्लो बनती। इनफ्लो को हम क्या करेंगे सर, इनफ्लो को ये क्या चीज़ कहता है, कैश फ्लो स्टेटमेंट कहता है, अगर डायरेक्टली अगर क्वेश्चन में इनफ्लो गिवन है, ठीक है, डायरेक्ट इनफ्लो गिवन है, तो हम इनफ्लो इनटू पीवी फैक्टर कर देते, ठीक है। लेकिन दिक्कत वाली बात ये थी कि ये क्वेश्चन आपको और ज़्यादा कैलकुलेशन करवाना चाहता था, पीवी फैक्टर लिखना था, पीवी फैक्टर। ये क्वेश्चन आपको और ज़्यादा कैलकुलेशन करवाना चाहता था, इसलिए आपको इनफ्लो डायरेक्टली नहीं गिवन था। इसने क्वेश्चन ने कहा कि भाई डेप्रिसिएशन में गलती है, तो हमने step number two, step number ये तो हमने सोचा कि हम इस तरीके से कर लेंगे, तो क्वेश्चन में देखा कि डायरेक्टली तो इनफ्लो तो गिवन ही नहीं था, ठीक है। हालाँकि इनफ्लो गिवन था, कोई दिक्कत नहीं थी, इनफ्लो गिवन था लेकिन गलत था, क्योंकि क्वेश्चन ने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे कहा कि डेप्रिसिएशन हमने गलत ले रखा है। अगर डेप्रिसिएशन गलत ले रखा है तो उसके बाद की सारी चीज़ें गलत हो जाएगी, मतलब कि डेप्रिसिएशन अगर आपने ये चीज़ गलत ले रखी है तो उसके बाद की सारी चीज़ें क्या होगी सर, गलत ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे दिक्कत आ गई, इसलिए हमें इनफ्लो को वापस से री कंप्यूटेशन करना पड़ा।
ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ा, हमें कैलकुलेट करना पड़ा, calculate correct depreciation. Correct depreciation जैसे ही हमने कैलकुलेट कर लिया, फिर हमारा इनफ्लो निकल के आ गया। फिर हमने कैश फ्लो स्टेटमेंट को फॉलो किया और एनपीवी हमने निकाल लिया, ठीक है, एनपीवी हमारा हो गया, ठीक है। टोटल ये चीज़ हमारे पास में हुई, ये चीज़ आपके पास में यहाँ पे मेन जो समरी रही वो ये चीज़ रही। अब इसी समरी को एक बार पाँच से दस मिनट लगेगा, एक बार इसी समरी को वापस से रिवाइज़ करने के लिए क्वेश्चन में देखते जाते हैं, ठीक है। क्या यह समरी के हिसाब से ही हमारा कैलकुलेशन हुआ था या फिर नहीं, वो एक बार देख लेते हैं, राइट। थोड़ी सी मिनट ज़्यादा लगेगी लेकिन इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं करवा रहा हूँ, बाकी तो इतना टाइम मैं देता भी नहीं हूँ, राइट। इंपॉर्टेंट है। देखिए समरी में सबसे पहले तो क्या कहा सर, रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। हाँ जी, रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। क्वेश्चन ने कहा कि भाई रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, ये लीजिए इलस्ट्रेशन 18, कहता है ओल्ड मशीन के बदले न्यू मशीन लेना चाहते हैं, रिप्लेसमेंट। ओके जी, तो रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, ओके ओके, रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, रिप्लेसमेंट, ठीक है, तो रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है, ओके। तो स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए। सबसे पहला स्टेप तो नेट प्राइस कितनी पे करनी है, तो सबसे पहले हमने वही निकाला था, आप क्वेश्चन में देखते जाएंगे सॉल्यूशन में, ठीक है। नेट प्राइस हमने निकाला, आप देख सकते हैं थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, इतना मेन पे करना है आउटफ्लो, राइट। सेकेंड स्टेप एक काम करिए, एनपीवी निकाल लीजिए क्वेश्चन से। तो एनपीवी तो तुरंत निकाल लेते, लेकिन क्वेश्चन ने एक बढ़िया चीज़ जो नहीं देनी चाहिए थी वो दी गिवन थी। कहता था कि भाई हमने जो यहाँ पे डेप्रिसिएशन ले रखा है ना, उसमें हमने गलती कर दी है। अब डेप्रिसिएशन गलती कर रखी है मतलब कि इनफ्लो आपका गलत होगा। इनफ्लो का मतलब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसमें डेप्रिसिएशन ऐड करके हम यहाँ पे चीज़ें निकाल लेते हैं, इनफ्लो वही मतलब, ठीक है कि profit after tax plus depreciation कर देंगे तो इनफ्लो मिल जाएगा, लेकिन इनफ्लो तो गलत आएगा। क्यों? क्योंकि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ही गलत है। सर क्यों? क्योंकि प्रॉफिट बिफोर टैक्स गलत है ना। प्रॉफिट बिफोर टैक्स क्यों गलत है? क्योंकि डेप्रिसिएशन गलत ले रखा है। तो डेप्रिसिएशन गलत ले रखा है, उसके बाद की सारी चीज़ें गलत हो जाएगी। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ा सर, डेप्रिसिएशन की पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी कि 10 साल तक डेप्रिसिएशन कितना कितना चार्ज होगा as per income tax method, right. तो यहाँ पे क्या आता है कि इनकम टैक्स के हिसाब से रिटर्न डाउन वैल्यू अपनानी थी 7.5% के हिसाब से, तो वही हमने चार्ज किया। सर डेप्रिसिएशन किस पे चार्ज होगा सर? ओल्ड मशीन पे, क्योंकि देखिए यहाँ पे टाइम क्या कहता है सर, आज हम यहाँ पे ओल्ड मशीन यूज़ कर रहे हैं, आज हम यहाँ पे ओल्ड मशीन 10 साल ख़त्म हो गए। यहाँ पे आ, मैं कहूँ एग्जांपल यहाँ पे दूँ, यहाँ पे आज हम यहाँ पे 10 साल ख़त्म हो गए, ठीक है, 10 ईयर ख़त्म हो गए। ओके, आज यहाँ पे हम खड़े हैं, दिख रहे हैं हम यहाँ पे, लीजिए आज हम यहाँ पे खड़े। कहता है कि आज हम यहाँ पे खड़े हैं, आज हम सोच रहे हैं कि सर रिप्लेसमेंट करना है, मतलब कि 10 साल बाद ये दस, ये ओल्ड मशीन की लाइफ ख़त्म हो चुकी है, तो ये 10 साल में जो डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ होगा वो हमें यहाँ पे देखना है, क्योंकि डेप्रिसिएशन आज तक आप सारा का सारा गलत ले रहे थे और इनकम टैक्स के हिसाब से आपको ये सही आपके डेप्रिसिएशन अलाउ नहीं किया जाएगा। ठीक है, डेप्रिसिएशन कौन सा अलाउ करा जाएगा, 7.5% के हिसाब से डब्ल्यू डी वी। तो हमें उस 10 साल का वापस से रिकैलकुलेशन करना पड़ा। ठीक है, तो आज हम खड़े हैं, 10 साल ख़त्म हो चुके हैं ओल्ड मशीन के यूज़ करे हुए, आज हम यहाँ पे खड़े हैं, यहाँ पे। ठीक है, लेकिन 10 साल की रिकम्प्यूटेशन करनी पड़ी क्योंकि इनकम टैक्स ने कहा कि आपने जो डेप्रिसिएशन लिया है वो गलत ले रखा है। ठीक है, इसलिए हमने डेप्रिसिएशन की रिकैलकुलेशन करी। डेप्रिसिएशन रिकैलकुलेट करा मतलब कि सीधी सी बात है सारी चीज़ें रिकैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो हमने प्रॉफिट बिफोर डेप्रिसिएशन टैक्स वो निकाला। ठीक है, profit before depreciation and tax निकाला। इसमें आप डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे और टैक्स कैलकुलेट करेंगे। जैसे ही टैक्स कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है, टैक्स माइनस हो जाएगा, वापस से डेप्रिसिएशन ऐड कर देंगे और इनफ्लो आपके पास में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ देखिए, एटी थाउजेंड में से डेप्रिसिएशन सबसे पहले माइनस किया तो आपको मिलेगा ये अमाउंट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इसके बाद थर्टी परसेंट टैक्स है, क्वेश्चन ने कहा थर्टी परसेंट टैक्स है। ठीक है, थर्टी परसेंट टैक्स माइनस करेंगे तो आपके पास में क्या मिलेगा, ये अमाउंट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। ठीक है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स मिलेगा। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में डेप्रिसिएशन वापस एड बैक करेंगे, डेप्रिसिएशन एड बैक करेंगे तो आपको मिल जाएगा ये इनफ्लो। और इनफ्लो मतलब कि क्या सर, वही तो हमें प्रेजेंट वैल्यू में कन्वर्ट करना होता है, तो इनटू पीवी फैक्टर करेंगे प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, इसी तरीके से काम करेंगे। इस सेल्वेज वैल्यू का भूलना नहीं, सेल्वेज वैल्यू डायरेक्ट इनफ्लो मान लिया जाता है, वो डायरेक्ट पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई होगा। सेल्वेज जब भी मिलेगी लास्ट ईयर में मिलेगी, ठीक है, तो ऑलवेज सेल्वेज तो लास्ट ईयर में मिलते हैं, तो सेल्वेज वैल्यू मिलेगी आपको लास्ट ईयर, जिस भी ईयर में मिलती है उस ईयर का पीवी फैक्टर से मल्टीप्लाई करिए, अमाउंट निकाल लीजिए, वो आपका इनफ्लो है। ठीक है, तो वो भी आप जोड़ देंगे इसमें, तो यहाँ पे टोटल आपका इनफ्लो निकल के आ जाएगा और आपके पास में एनपीवी निकल के आ जाएगा। अगर ये पॉजिटिव है तो एक्सेप्टेड है, अगर नेगेटिव है तो एक्सेप्टेड नहीं है। ये सिंपल सा एक क्वेश्चन था, बेसिकली बड़ा क्वेश्चन था, लेकिन यहाँ पे बड़ा क्वेश्चन होने के कारण मोस्टली सारे कॉन्सेप्ट आपके इसमें कवर हो गए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि एग्जाम टाइम पे यही एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड कर लेते, सारे कॉन्सेप्ट कवर हो जाएंगे। ठीक है, अब ये चीज़ आपने पढ़ ली, ये चीज़ आपने पढ़ ली तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन में मोस्टली क्वेश्चन में मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे रिपीट होते रहेंगे, वही कॉन्सेप्ट रिपीट होते रहेंगे, राइट। अब यहाँ पे चलिए, यहाँ पे क्वेश्चन करेंगे इस टाइप के नेक्स्ट वीडियो में, राइट। अच्छा, यहाँ पे एक न्यू एडेड क्वेश्चन था, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक तो I think सारे वहाँ पुराने मॉड्यूल वाले ही हैं।
ठीक है, हमारा आईसीएम मॉड्यूल बैच भी हमने अपलोड कर रखा है, अगर कोई क्वेश्चन पर्टिकुलर में दिक्कत है तो वो आईसीएम मॉड्यूल बैच भी दे सकते हैं, ओल्ड मॉड्यूल ओल्ड सिलेबस वाला, ठीक है। बेसिकली सारे क्वेश्चन ओल्ड सिलेबस वाले ही है, 2023 वाला, ठीक है। तो आईसीएम मॉड्यूल बैच भी पूरे का पूरा एफएम का अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत है तो देख सकते हैं। यहाँ पे जो है question number fourteen I think new added है, ठीक है, वो पहले नहीं था, इस बार यहाँ पे ऐड करा गया है। बड़ा सा क्वेश्चन है, लेकिन मेरे ख्याल से जितना बड़ा दिख रहा है उतना ही होना चाहिए आसान, ठीक है। देखते हैं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट वीडियो से हम यहाँ पे प्रैक्टिकल क्वेश्चन को ख़त्म कर देंगे।